तो आज पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद रायपुर आए और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कई मुद्दों पर सरकार को घेरते नजर आए। रविशंकर प्रसाद ने कांग्रेस नेता Pawan Khera की कल वाले शराबबंदी के बयान पर भी निशाना साधा और उसको जुमलेबाजी बताया। कल Pawan Khera ने क्या कहा और आज कैसे रविशंकर ने शराबबंदी पर सरकार को घेरा है, दोनों सुनिए।
प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। लक्ष्य है पूर्ण शराबबंदी का। उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए क्या क्या कदम उठाने चाहिए ताकि वो लक्ष्य ना केवल हासिल किया जा सके, उसमें फिर कोई उसका प्रभाव ऐसा ना आए समाज पर कि कोई नुकसान हो जाए। वो हासिल करने में जो समय लगता है वो लगता है, वो लगेगा। और बड़ी ईमानदारी से मैं आपको कह रहा हूं।
एक समय एक कदम। तो भूपेश बाबू, ये आपकी ऑफिशियल लाइन है। अब पांच साल पूरे हो गए, अब कब कदम उठाइएगा? आप कदम कभी नहीं उठाने वाले थे, जुमला था, अगर मैं आप ही के शब्दों का प्रयोग करूं, क्योंकि ये आपके लिए नोट कमाने वाली मशीन थी ए टी एम दिल्ली तक के लिए।